नमस्कार में देख्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है पेरेंट्स बनना किसी भी कपल का सपना होता है शादी के कुछ वक्त बाद कपल बच्ची की कोशिश करने लगता है लेकिन जब वह सफल नहीं होते तो ऐसे में वो कई तरीके अपनाता है कभी-कभी कुछ मे आईवेफ प्रक्रिया सबसे अच्छी मानी जाती है ऐसा माना जाता है कि आईवेफ प्रक्रिया सबसे सुरक्षित प्रक्रिया है इसलिए यह महंगी प्रक्रिया भी है अधिकतर जुड़े आईवेफ के जरीए पैरेंट्स भी बन जाते हैं लेकिन कभी-कभी कई कारकों के चलते प्रक्रिया विफल हो जाती है हलाकि इस स्थती में निराश होने की जगे आपको इसके कारणों के बारे में जानना चाहिए और साथ ही आगे बढ़ने के लिए कुछ कदम भी उठाने चाहिए आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आपकी आईवेफ प्र स्थिमिलेशन की समस्या है या यह गर्वभा शैकारक है यदि बूर में कोई समस्या नहीं है आईवेफ के माध्यम से गर्वधारन करने के दूसरे प्रयास भी कर सकती है आप दूसरा प्रयास करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से सफलता दर्ण का अधिक सटी कनुमा ससब्सक्राइब कोशिश करें वहीं अगर ब्रोवहर्य को सब्सक्राइं के साथ कोई समस्या के लिए अपने डॉक्टर से परामर्श कर सकते है वहीं अगर गैमिट में कोई समस्या है तो आप एक डोनर गैमिट का विकल भी चल सकते हैं आपका डॉक्टर को जीवन शैली में बदलाओ का सुझाओ दे सकता है या गले प्रयास में सफल गर्भावस्था के लिए कुछ टेस्ट भी लिख सकता है वहीं अगर असफल आईविएफ चक्र के लिए यूटरिन जिम्मेदार है तो आप दूसरा प्रयास करने से पहले इसे ठीक करने के लिए प्रभावी कदम उठाएं विशेशक कि इसमें आपकी मदद करेंगे तो अगर आपकी भी आईविएफ की प्रक्रिया विफल हो गई है तो आप इन्हें कारकों का ध्यान जरूर रखें इस वीडियो में फिलहाल इतना ही वीडियो को लाइक शेयर करें साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भ